नमबर आठ आठ वी बीमारी परिशानी टेंशन का सबब आपस की नफरतियां और दुश्मनियां रिश्टेदारों से दुश्मनियां अच्छा नहीं चाहते रिश्टेदार हमारा पड़ोसी से जगडे दुश्मनी बस्ती वाले दावत के मैदान में दुश्मनियां सियासत के मैदान में दुश्मनी आफिस में दुश्मनी कालिज में दुश्मनी पड़ोसीों की दुश्मनी दुश्मनी इंसान के सुकून को खराब कर देती है खुसुसन जबके दुश्मन सरकश भी हो सताने में एक्सपर्ट हो यह आफिस से आता है सोने के नाइट ड्यूटे करके है वो बड़ा आफ लगाएगा म्यूजिक पूरी जागो पारकिंग इसके गर के सामने अगर यह लगा पंक्चर परिशान करेगा रिष्टेदार रिष्टा बेटी का बेजा मत दो सहीनी लड़की रिष्टेदार दुश्मन भी रहते हैं ऐसे बच्चियों के रिष्टे खराब करते हैं लड़का है उसके लिए भी शिकायत करेंगे कमपनी में जाब कर रहा हैं कलीक्स हैं बास के पाश शिकायत करते हैं काम नहीं करता है ठीक से नमाज कुछ आता ये करता हो खाली अल्ला ले करते रहता घर पे बैठके इसको इबादत करने को भेज दो इसको साब कुछ काम नहीं करता है शिकायत करते हैं जूटी शिकायत करते कभी दावत के मैदान में तोहमते लगाते हैं नभीयों पे तोहमते लगी सताया गया सर पे मिटी डाली गई सियासत का मैदान है एक दूसरे के साथ साजिश करते हैं हकोमते हैं एक दूसरे के खिलाफ बगावत करती हैं सरकशी करती हैं जिन्दगी में चलता रहता है, आदमी को दुश्मन का डर हमेशा लगा रहता है, मालूम नहीं वो अगला स्टेप क्या लेगा, मुझको उससे क्या नुकसान पहुंचाएगा, मेरे खिलाफ क्या कारवाई करेगा, आदमी दुश्मनों के खौफ और फिक्र में, और उनकी तर आ गया, बाज वकाद गम होता है, बाज वकाद घुसा होता है, बाज वकाद फिकर होती है, टेंशन होता है, जिन्दगियां परेशान होती, कई बीमारियां बढ़ जाती है आदमी को, तो इसका हिलाज क्या है? नमबर एक, दूसरों के लिए दूसरों का भला चाहना, किसी माग में एक जगा उसके लिए बुक हो जाती है हमेशा उसको देखते हो क्या कर रहा देखता ठहर तेरा भी टायम आने दे अन्य से सरी आप उसके लिए परेशान है उसका भला चाहो आप उसके साथ उसके लिए खेर खाई करो ठीक है मेरा दुश्मन है ऐला उसको हिदायत दे आज ने तो कल सुधरेगा मेरा दुश्मन नहीं वो दुश्मन समझता है मुझको मैं उसका दुश्मन नहीं हूँ आदमी अपने negative feelings को delete करे क्योंकि उससे उसका कोई फाइदा होने वाला नहीं है आदमी दुश्मनियां समाल समाल के रखता है जिसती जोरी में नोट रखता है फुलाँ ये रिष्टेदार हाँ फुलाँ का ये रिष्टेदार फुलाँ का रिष्टेदार दोस्त आफिस वाला पड़ोस वाला ये वाला पूरी जो है इतनी फाइलेंच समाल के रखता है वा क्यूं कोई जरुँत नहीं है छोड़ दो दुश्मनिया सारी इल्ला एक जबरदस्ती कोई दुश्मन बने आपका लेकिन आदमी जिन दुश्मनिया छोटी छोटी चीज़े होती हैं गाड़ी रुपि सिंगनल पे वो इसको देगा वो इसको देगा क्या है और क्या देख रह इस तरह से चुड़े होते हैं छोटी छोटी बात और दाइस्यो नहीं ऊश्राय ब़िए क्यों ऊश्राय है वो भी जोटे मेरी मर्जी कहीं भी देखिए आसूँगा तो इस तरह से चोटे छगडे बाद छोटे छोटे जगडे गतल तक चले जाते है आदमी दुश्मनी बेवज़ा बनाएं? नई और भला चाहे हैं लोगों का रफ़ दफ़ा करें अल्ला के नभी शल्ला आवले से फर्माते हैं का पिछली कौमों की एक बीमारी पिछली उम्मतों में से एक बीमारी तुम्हारे अंदर भी आई है क्या है वो? हसद और बुख्ज अदावत बुख्ज क्या है? अंदर दुश्मनी को संभाल के रखना तेरा टाइम आएगा तब तक मैं वेट करूँगा जैसी टाइम आएगा मौका छोड़ूँगा नहीं क्यों भाई अपना काम दंदा चोड़के आप किसी का मौका तराश करते रहें उसको सद्धाने का तेरा भी वक्त आएगा बिटा मैं देखता हूं तेरे को आज तुने ऐसा किया ना मैं बराबर इंतजार करूँगा पांच साल होने दे दस साल होने दे क्यों काम धंदा नहीं है अपनी जिन्दगी खुश होए खाए पिये आदमी मर जाए क्यों खाए मगा किसी का पीछा पकड़के बैठे आदमी हम बाद अगाद अपनी जिन्दगी अपने लिए जीने की बजाए दूसरों के लिए जीना शुरू कर देते हैं क्यों नहीं जी आदमे ऐसा कब पिछली उम्मतों की एक बीमारी तुम्हारे अंदर आई है क्या है अलहसद वल्बगबा हसद और बघजवद दावत ही अलहालिका यह बीमारी मौणड़ देती है मौणड़ देती जिसे उस तरह से मौणड़ दिया जाता है ला आकूलू तहलिकु शार वलाकिन तहलिकु दीन दुश्मनियां सर के बाल नहीं मौणड़ती है बलके दुश्मनी से क्या होता है वो दीन को मूंड देती है दीन को साफ कर देती है कितने लोग दुश्मनी में आके इतनी सीड़िया नीचे उतरते हैं कि अखलाकी गिरावट की कोई हद नहीं रहती है उसने ऐसा कि हमाई बेसा करूँगा उसने ऐसा कि हमाई बेसा करूँगा उसने ऐसा कि हमाई बेसा करूँगा करते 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 गटर में चले जाते हैं इतने गलत रास्ते पे निकल जाते हैं पिर दीन का कोई नाम नहीं रहता है काहका दीन और काहका क्या दुश्मनी निभाने में आदमी इतने नीचे इतनी सीड़ियां उतरता है दिश्मनी इंसान के दीन को तबाह कर देती है उसके आखरत बर्बाद कर देती है और हर आदमी समझता है उसने किया तो हमने भी करना चाहिए ना जस्टिफिकेशन उसने इसा किया इसने मैं इसा कर रहा उसे हैसे हैं यूढ आधिया वैसा कि इस न्या हम ऐसा कर रहा है हर आधमी दूसरे की वजह से नीचे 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 गंदगी में चला जाता है ही अलहालिकह दुश्मनिया दिन को उमुड देती है महीनी करता है बालों को मुढ़्टी है दिन कमून्टी हैं लदी नफसी बेदी हैं ला तद्धुलु जन्नत हत्था तूमिनू वला तूमिनू हत्था तखाबू उस जात की गस्म जिसके हाफ मेरी जान है तुम जन्नत में नहीं जा सकते जब तक कि एमान वाले नहो जाओ और इमान वाले नहीं हो सकते जब तक के तुम आपस में महबत न करो क्या मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ न बताओं कि उस से अल्ला ताला तुम्हारी महबतों को पुखता कर दे सलाम को आम करो सलाम को आपस में आम करो एक दूसरे से मुलागात हो तो क्या कहो सलाम करने वाला क्या कहता है अल्ला तुम को सलामत रखे अल्ला तुम पर रहमत नाजिल करे अल्ला रहम करे तुम पर अल्ला तुम्हारी खैर में बरकत दे लिगे हमारा सलाम को आपसा सलाम आले कुम मिल तु देखता हूं अच्छा को रह्मत और बरकत की दूआ है इससे उसको फाइदा हो ना हो आपको होता हैं अब आप अपने दुश्मन की लिए घर में बढ़े टेंशन ले रहे हैं दुश्मन घर में बैटके बिर्यानी खा रहा हैं ड़कार ले रहा है सो जा रहा है उसको मालूम भी कि नहीं आपको कितनी लेने से वह भीमार पड़ रहा क्या आप भी मार पड़ रहें है आपसोचो उसकी वज़ जैसे आप टेंशन ले परर दुष्मनीलि भारे आप बीमार कौन पर रहा वह पस की घर माहल खराब किसके हो रहा उसके आपके काम पे दिल नहीं लग रहा आपका जल्दी जल्दी घर पर आरे भी वोester क्यों यह क्यों नहीं मुर आपका उसकी हर व처 वक्त आप उस के बारे में सोच रहें आप कोई काम प्रोडक्टिविटी आप की क्या हो गई खताम क्यों दुश्मनी की वज़े से बास दुश्मनियां इनसान की परसनल लाइफ को भी खराब कर देती है छोड़ देना आदमी वो इस लायक नहीं कि मैं उसको दुश्मन बनाऊ छोड़ दो अगर इतना बुरा आदमी है वो छोड़ दो उसको अप मेरी जिंदगी मेरे खांगी अउकौत में मेरी दाधाने मेरे बड़ा है रिदेतना भार्ये होँ नहीं चाहिए मेरे घर के बार बार रहे गगा हो घर में नहीं आएगा हो मेरे पलंग पे बिस्तर में करवटों पे तक्ये के नीचे वो जिसे मुबाइल क्यों छोड़ दो उसको आप बलके आप अपने दिल को और अच्छा समझे एल्ला उसको इसको हिदाद दे अच्छा बना उसको उसको भी खुश रख मेरे को भी खुश रख नहीं बोल सकता है एल्ला उसको सही समझ दे मेरी दुश्मनी छोड़ने की तौफिक दे उसको मुझको उसकी दुश्मनी छोड़ने की तौफिक दे ऐसा करने से आदमी का लेवल जब उचा होता है अपनी निगामे तो आदमी को सुकौन मिलता है अपनी निगाह में जब लेवल कम होता है गिल्ट पैदा होता है वो तो गलत है मैं भी गलत हूँ तो अंदर से जो नदामत और गिल्ट होता है या आदमी के सुकून को खराब करता है क्यों आपके दिल में गिल्ट पैदा हो क्यों आपके दिल में नदामत पैदा हो शर्मिंदगी क्यों हो आपको आप अच्छा सोचो उसके बारे में उसका अच्छा हो ना हो आपका बुरा नहीं होगा तो दुश्मनियां इनसान का सुकुन खराब करती है बलके आगे बढ़के आदमी ये करें कि उसका भला करें